बच्चों नमस्कार, स्वागत है आपके अपनी YouTube channel Agro Tech Study में। और बच्चों मैं हूं अरविंद यादव। बच्चों mppat का practice test-2nd लेकर मैं आया हूं। बच्चों अगर आप कर रहे हो किसी भी एग्रीकल्चर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी तो बच्चों यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। Animal Husbandry के 50 क्वेश्चन इस वीडियो में हम लेकर आए हैं। अगर आपने हमारे पहले वाले सभी वीडियो Animal Husbandry के देखिए तो आप इसमें बहुत अच्छा कर पाएंगे। अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो आपको काफ़ी समस्या आएगी उनको हल करने में, लेकिन फिर भी वो सिंपल है। अपन थोड़ा बहुत भी अगर आपने इलेवन ट्वेल्थ अच्छे से पढ़ रखा है तो भी आप इन क्वेश्चन को बहुत अच्छी प्रकार से कर सकोगे। फिर भी मैं सभी के आंसर बताऊंगा आपको, आप अंत तक वीडियो को देखें और चीज़ों को आप समझते चलें। वेरी इंपॉर्टेंट आपके प्रश्न हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले बताता हूँ बच्चों, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, ठीक है ना। चलिए अब हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं सबसे ज़्यादा बसा भैंस की किस नस्ल के दूध में होता है? मुर्रा, भदावरी, जाफराबादी या कोई नहीं। बताइए सबसे ज़्यादा फैट परसेंटेज भैंस की किस नस्ल में होता है? जी हाँ, बिल्कुल आंसर सही है आपका बी नंबर भदावरी, 13% होता है बच्चों। दूसरा है सबसे ज़्यादा दूध देने वाली बकरी की नस्ल है? नंबर 1 बरबरी, बी बर-, मारवाड़ी, सी जमुनापारी, डी सिरोही। बताइए सबसे ज़्यादा दूध देने वाली बकरी की नस्ल कौन सी है? जी हाँ, आंसर बिल्कुल सही है, सी नंबर जमुनापारी सबसे ज़्यादा दूध देती है। इनमें से कौन सी बीमारी मुर्गियों में होती है? ए रानीखेत, बी लंगड़ी, सी एंथ्रेक्स, डी एफएमडी यानी फूट एंड माउथ डिजीज। तो बताइए मुर्गियों में होने वाली कौन सी बीमारी है? बिल्कुल आंसर एकदम सही है बच्चों आपका ए नंबर रानीखेत मुर्गियों की प्रमुख एक बीमारी है। चौथा प्रश्न है बच्चों, भैंस की कौन सी नस्ल का उत्पत्ति स्थान गुजरात है? वेरी इंपॉर्टेंट है। नंबर ए भदावरी, बी नीली रावी, सी मुर्रा, डी जाफराबादी। बताइए आंसर आपका क्या होगा सही? कौन सी नस्ल का उत्पत्ति स्थान गुजरात है? बिल्कुल आंसर आपका एकदम सही है डी जाफराबादी। जाफराबादी का उत्पत्ति स्थान गुजरात है। ठीक है बच्चों, बढ़ते हैं आगे। पांचवा है बच्चों, किस नस्ल की भैंस के सिर पर टीका होता है? जी हाँ बच्चों, किस नस्ल की भैंस के सिर पर टीका होता है? बताइए, आपको मैंने पढ़ाया है मुर्रा, मेहसाना, सी है जाफराबादी और डी है नीली रावी। तो आंसर आपका कौन सा सही होगा? पांचवे का आंसर बिल्कुल बच्चों डी नीली रावी। इसकी आंखें भी ऐसी होती हैं और नीली रावी के सर पर टीका भी पाया जाता है। चलिए छठवां प्रश्न है, हसिया नुमा सींग किस नस्ल की पहचान है? ए मुर्रा, B Mehsana, C Surti, D Jafarabadi. बताइए हसिया नुमा सींग किस नस्ल के हैं? भैंस की नस्ल है और तो बिल्कुल आंसर सही है आपका सी सूरती। सूरती नस्ल के सींग हसियानुमा होते हैं। वेरी गुड बच्चों। सातवां प्रश्न है, एक दिन के मुर्गी के चूजे को किस बीमारी का टीका लगाया जाता है? जब एक दिन का मुर्गी का चूजा होता है तो किस बीमारी का उसको टीका लगाया जाता है? ए रानीखेत, बी खूनी पैचिस, सी गंबोरो, डी चेचक। आंसर बताइए कौन सा सही होगा? एक दिन के मुर्गी के चूजे को किस बीमारी का टीका लगाया जाता है? बिल्कुल आंसर सही है आपका ए, रानी खेत बीमारी ऐसी है जिसके एक दिन का मुर्गी का चूजा होता है जब उसको टीका लगाया जाता है। आठवां प्रश्न है, गाय की सबसे ज्यादा दूध देने वाली नस्ल कौन सी है? A Jersey, H F, Holstein Friesian, Brown Swiss, Red Dane. Answer बिल्कुल सही बी होल्स्टीन फ्रीजियन यानी एच एफ। नेक्स्ट है आपका, गाय की मालवी नस्ल का उत्पत्ति स्थान है? A Uttar Pradesh, B Rajasthan, C Madhya Pradesh, D Punjab. Answer क्या होगा इसका? मालवी यानी मालवा किस प्रदेश में है? बिल्कुल बच्चों मध्य प्रदेश में। जी हाँ। चलिए नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी गाय की नस्ल का उत्पत्ति स्थान गुजरात है? A Gir, B Sahiwal, C Jersey, D कोई नहीं। आंसर क्या होगा? गुजरात गाय की कौन सी नस्ल का उत्पत्ति स्थान है? बिल्कुल बच्चों आंसर सही है ए गिर। गिर बिल्कुल इसका आंसर एकदम सही है। बच्चों अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न जितने भी करते हो, 50 में से अगर आप 45 कर लेते हैं तो समझ लीजिए आप बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाई कर रहे हैं। और आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएँ कि आपके इतने क्वेश्चन सही हुई हैं। गाय की गर्भकाल अवधि कितने दिन की होती है? 145 दिन, बी 310 दिन, सी दो सौ बयासी दिन, डी 114 दिन। बताइए गाय की गर्भधारण अवधि। बिल्कुल आंसर सही है आपका सी नंबर दो सौ बयासी दिन। 310 दिन भैंस का होता है, 145 दिन भेड़ का और 114 दिन होता है सुअर का। रोमन नाक बकरी की किस नस्ल की पहचान है? रोमन नाक यानी आपके तोते जैसे मुंह की नाक किस बकरी की नस्ल है? बताइए। A Jamunapari, B Barbari, C Saanen, D कोई नहीं। बताइए आंसर आपका क्या होगा? बिल्कुल आपका एकदम आंसर सही जा रहे हैं आप लोग। आंसर होगा ए सही, जमुनापारी। जमुनापारी बकरे का मुंह, बकरी का मुंह रोमन नाक यानी आप कह सकते हो तोते के मुंह के जैसा होता है। ठीक है बच्चों, चलिए बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट आपके प्रश्न की ओर। नेक्स्ट है आपका, निम्न में से दूध में प्रोटीन होती है। दूध में कौन सी प्रोटीन होती है बताइए? एल्बुमिन, बी है केसीन, सी है ग्लोबुलिन और डी है सभी। आंसर आपका क्या होगा? बिल्कुल बच्चों आंसर सही है आपका डी नंबर, सभी। तीनों प्रकार की आपकी प्रोटीन दूध में पाई जाती हैं। चौदहवां प्रश्न है, मुर्गियों में चेचक रोग का कारक क्या है? मुर्गियों में चेचक रोग का कारक क्या है? ए जीवाणु, बी विषाणु, सी कवक, डी परजीवी। बताइए आंसर क्या सही होगा? बिल्कुल चेचक रोग किससे होता है? आंसर सही है बी नंबर यानी विषाणु। विषाणु के द्वारा चेचक रोग होता है यानी वायरस भी कह सकते हैं इसको।
पंद्रहवा है बच्चों, गरीब की गाय किसे कहा जाता है? ए गाय को, बी भैंस को, सी बकरी को, डी भेड़ को। आंसर सही क्या होगा? बिल्कुल सही कह रहे हैं बच्चे, सी नंबर बकरी को गरीब की गाय कहा जाता है। सोलहवां प्रश्न है, दो भागों में बटा हुआ खुर किसका होता है? खुर तो जानते हो ना, पैरों के नीचे जो होता है आपके खुर, तो दो भागों में किसका बटा होता है? ए घोड़ा, बी हाथी, सी जेबरा, डी भेड़। तो बिल्कुल सही है आंसर इसका कौन सा? डी, भेड़ का खुर दो भागों में बटा होता है। किससे भागों में? दो भागों में, ठीक है ना। चलिए पढ़ते हैं आगे। सत्रहवां है बच्चों, थार पारकर नस्ल किसकी है? गाय की, बकरी की, भैंस की या मुर्गी की? आंसर सही होगा आपका ए, गाय की। थार पारकर नस्ल किसकी है? गाय की नस्ल है। अठारहवां प्रश्न है बच्चों, परजीवियों का म्यूजियम किसे कहते हैं? परजीवियों का म्यूजियम कहलाती है कौन? ए बकरी, बी भेड़, सी गाय, डी मुर्गी। बताइए परजीवियों का म्यूजियम, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चों। आंसर इसका सही होगा बी भेड़। बहुत अच्छे। नेक्स्ट है उन्नीसवां, निम्न में से किसके दूध में सर्वाधिक वसा पाई जाती है? ए गाय, बी बकरी, सी भेड़, डी भैंस। बताइए हाईएस्ट फैट परसेंटेज किसमें पाया जाता है, किसके दूध में पाया जाता है? बिल्कुल आंसर सही है डी, भैंस के दूध में सबसे ज्यादा आपका फैट पाया जाता है। बढ़ते आगे, खुरपका मुंहपका रोग किसके द्वारा होता है? ए जीवाणु, बी परजीवी, सी कवक, डी विषाणु। बिल्कुल आंसर सही है आपका, खुरपका मुंहपका रोग किसके द्वारा होता है? बिल्कुल आंसर सही डी विषाणु, विषाणु के द्वारा खुरपका मुंहपका रोग होता है। बच्चों 20 प्रश्न हो चुके हैं, उम्मीद करता हूं 20 में से कम से कम आपके 18-19 तो बिल्कुल सही होंगे। बहुत सारे बच्चों के 20 के 20 भी सही हो रहे होंगे। मजा आ रहा है ना? वही प्रश्न अगर आपने सभी वीडियो देखी है तो बहुत अच्छी प्रकार से आप इन प्रश्नों को कर पा रहे होंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। चलिए बढ़ते आगे। नेक्स्ट है नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड स्थित है एनडीडीबी, कहां पर है बताइए? NDDB, A Gujarat, B Madhya Pradesh, C Uttar Pradesh, D Haryana. NDDB कहां पर है? बिल्कुल बच्चों नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड आपका आनंद गुजरात, ये आंसर बिल्कुल सही। बाईसवां, भैंस का गर्भकाल कितने दिन का होता है? ए दो सौ बयासी दिन, बी एक सौ अड़तालीस दिन, सी एक सौ चौदह दिन और डी है तीन सौ दस दिन। तो आंसर इसका सही कौन सा होगा? भैंस का गर्भकाल, जी हाँ आंसर बिल्कुल सही है डी तीन सौ दस दिन। तेईसवां प्रश्न है बच्चों, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान स्थित है कहां पर? A Delhi, B Karnal, C Bareilly, D कोई नहीं।
राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान एनडीआरआई कहाँ पर है बताइए? बिल्कुल आंसर आपका सही है बी करनाल हरियाणा। जी हाँ, बी आंसर इसका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है चौबीसवां, केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान स्थित है कहाँ पर? A Bikaner, B Karnal, C Hisar, D Jodhpur. तो बताइए आंसर क्या सही होगा चौबीसवें का? बिल्कुल आंसर एकदम सही है सी हिसार। हिसार में आपका केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान स्थित है। चलिए बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट आपके प्रश्नों की ओर। नेक्स्ट है बच्चों आपका काले मांस वाली मुर्गी की नस्ल है। काला मांस किसका होता है? A Aseel, B white Leghorn, C Kadaknath, D कोई नहीं। बहुत ही सिंपल है, सब जानते होंगे। काले मांस वाली मुर्गी की नस्ल है, बिल्कुल आंसर सही है सी कड़कनाथ। बहुत अच्छे। छब्बीसवां प्रश्न है बच्चों, औसत अंडे का वजन कितना होता है? मतलब एवरेज जो अंडा होता है ना, अंडे का वजन कितना होता है? ये सत्तावन ग्राम, बी अस्सी ग्राम, सी चालीस ग्राम, डी तिहत्तर ग्राम। बताइए आंसर कैसा ही होगा? बिल्कुल एकदम आंसर सही, ए सत्तावन ग्राम। सत्ताईसवां है, मुंह खोलकर हाँफना किस रोग के लक्षण है? ए चेचक, बी रानीखेत, सी खूनी पैचिस, डी कोई नहीं। आंसर एकदम सही है आपका, बताइए कौन सा होगा? आंसर है बी रानीखेत। रानीखेत बीमारी जब हो जाती है तो मुर्गियां मुंह खोलकर हाँफती हैं। अट्ठाईस बाय बच्चों, दो बच्चे किस बकरी से प्राप्त होते हैं? एक, एक ब्यात में मतलब दो बच्चे पैदा करने वाली बकरी की नस्ल कौन सी है? A Jamunapari, B Barbari, C Beetal, D Marwari. बताइए दो बच्चे किस बकरी से प्राप्त होते हैं? बिल्कुल आंसर सही है बच्चों बी बर्बरी। बिल्कुल बर्बरी दो बच्चे देते हैं एक बार। चलिए बढ़ते हैं आगे। उनतीसवां है बच्चों, बकरी की किस नस्ल के नर में दाढ़ी पाई जाती है? बच्चों सिर्फ नर में दाढ़ी किसमें पाई जाती है बताइए? A black Bengal, B Marwari, C Jamunapari, D Beetal. बताइए नर में दाढ़ी किसमें पाई जाती है? मैंने पढ़ा है, बताइए बीटल। बिल्कुल आंसर सही है डी बीटल। भैंस की किस नस्ल का रंग तांबे जैसा होता है? बताइए बच्चों। A Bhadawari, B Surti, C Murrah, D Mehsana. तो बच्चों भैंस की नस्ल का रंग तांबे जैसा होता है, आंसर बिल्कुल सही होगा इसका ए नंबर भदावरी। भदावरी का रंग कैसा होता है? तांबे जैसा। इकतीसवां प्रश्न है बच्चों, गाय की कौन सी नस्ल सवाई चाल के नाम से प्रसिद्ध है? बहुत बार मैंने बताया इस प्रश्न को और इंपोर्टेंट है, ध्यान रहे जब मैंने गाय पढ़ाई थी आपकी नस्लें। A Sindhi, B Gir, C Haryanvi, D Kankrej. तो बताइए सवाई चाल के नाम से प्रसिद्ध, इसके बैल बहुत तेज चलते हैं, सवाई चाल से चलते हैं, इसलिए ये नस्ल प्रसिद्ध है। और आंसर इसका सही होगा इकतीसवें का डी कांकरेज। कांकरेज नस्ल सवाई चाल के नाम से प्रसिद्ध है। बत्तीसवें, जर्सी का उत्पत्ति स्थान है। जर्सी का उत्पत्ति स्थान कहां पर है? A Holland, B Switzerland, C English Channel, D Denmark. बहुत ही महत्वपूर्ण है बच्चों, जर्सी गाय का उत्पत्ति स्थान है, बिल्कुल आंसर सही है सी इंग्लिश चैनल द्वीप, ये आपका जर्सी का उत्पत्ति स्थान है। वेरी गुड, बढ़ते हैं आगे।
बकरी का वैज्ञानिक नाम है। बच्चों, बकरी का वैज्ञानिक नाम क्या है? ए है कैपरा हिरकस, बी बॉस इंडिकस, सी है ऑबिस एराइज और डी है कोई नहीं। तो आंसर सही इसका कौन सा होगा आपका? बताइए। बिल्कुल आंसर सही है बच्चों, ए नंबर कैपरा हिरकस। चलो बढ़ते हैं आगे। चौंतीसवें प्रश्न पर, जेट ब्लैक भैंस की किस नस्ल को कहते हैं? जेट ब्लैक किसे कहा जाता है? ए भदावरी को, बी मुर्रा को, सी जाफराबादी को, डी मेहसाना को। सब जानते हैं, बिल्कुल आंसर सही है, एकदम राइट आंसर है बच्चों, इसका आंसर है आपका बी मुर्रा। चलिए बढ़ते हैं आगे पैंतीसवें, रेगिस्तान का जहाज कहलाता है कौन? ए ऊंट, बी गधा, सी घोड़ा, डी जिराफ। सब जानते हैं इसका आंसर कौन सा सही होगा बच्चों? बिल्कुल आंसर सही है आपका, रेगिस्तान का जहाज कहलाता है आपका ऊंट। बहुत अच्छे। छत्तीसवां प्रश्न है बच्चों, दुधारू पशुओं से मनुष्य में फैलने वाली बीमारी है। बिल्कुल ऐसी कौन सी बीमारी है जो पशुओं से मनुष्य में फैल जाती है? ए लंगड़ी, बी पशु प्लेग, सी एंथ्रेक्स, डी कोई नहीं। तो बताइए छत्तीसवें का आंसर होगा बिल्कुल सही बच्चों, सी नंबर इंथ्रैक्स। इंथ्रैक्स रोग ऐसा होता है जो पशुओं से मनुष्य में भी फैल जाता है। वेरी गुड। चलिए बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट आपके प्रश्न की ओर। बच्चों बताइए दूध में किस तत्व की कमी पाई जाती है? तो बच्चों दूध में बताइए A calcium, B phosphorus, C iodine, D iron. तो बताइए दूध में कौन सा तत्व कम पाया जाता है? बिल्कुल आंसर सही है आपका डी आयरन, आयरन की कमी पाई जाती है। अड़तीसवां है दूध का सफेद रंग के कारण होता है। सफेद रंग का कारण क्या है? दूध सफेद क्यों होता है? ए कैरोटीन के कारण, बी केसीन के कारण, सी लैक्टोज के कारण, डी कोई नहीं। तो आंसर सही कौन सा होगा बच्चों? बिल्कुल आंसर सही है आपका बी केसीन प्रोटीन के कारण दूध का रंग सफेद होता है। उनतालीसवां है दूध में प्रोटीन किस रूप में घुली रहती है? ए कोलाइड के रूप में, बी सॉल्यूशन के रूप में, सी पायस के रूप में, डी कोई नहीं। बिल्कुल आंसर आपका सही कौन सा होगा बताइए बच्चों? उनतालीसवें का आंसर होगा बिल्कुल आपका सी, पायस के रूप में, इमल्सन के रूप में आपके दूध में प्रोटीन घुली रहती है। चालीसवां है बच्चों गाय के दूध का पीला रंग के कारण होता है। किसके कारण गाय का दूध पीला होता है? A carotene, B casein, C वसा, डी कार्बोहाइड्रेट। तो आंसर इसका कौन सा सही होगा बच्चा? गाय के दूध का पीला रंग होता है कैरोटीन के कारण। बिल्कुल आंसर आपका एकदम सही है। चलिए बच्चों बढ़ते हैं हम आगे नेक्स्ट आपके प्रश्नों की ओर। नेक्स्ट आपके प्रश्न है इकतालीस बाय साइलेज बनाने के लिए सबसे उपयुक्त फसल है। साइलेज बनाने के लिए सबसे उपयुक्त फसल कौन सी है? ए गेहूं, बी ज्वार, सी मक्का, डी जई। तो बताइए बच्चों, मैंने ट्वेल्थ में बहुत अच्छी प्रकार से पढ़ाया है आपको साइलेज। तो बच्चों साइलेज बनाने के लिए बेस्ट फसल होगी, आंसर सही होगा आपका सी यानी मक्का। दूध किसके कारण मीठा होता है? बच्चों दूध किसके कारण मीठा होता है? ए वसा, बी कार्बोहाइड्रेट, सी खनिज लवण, डी प्रोटीन। तो बताइए दूध क्यों मीठा होता है? बिल्कुल बच्चों आंसर सही है आपका बी कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट के कारण दूध मीठा होता है। कार्बोहाइड्रेट कौन सा? लैक्टोज। वेरी गुड। तैतालीसवां बच्चों, सबसे अधिक दूध उत्पादन किस राज्य में होता है? सबसे ज्यादा दूध उत्पादन किस स्टेट में होता है? ए उत्तर प्रदेश में, B Haryana, C Punjab, D Madhya Pradesh. तो बताइए बच्चों, सबसे अधिक मिल्क प्रोडक्शन किस स्टेट में होता है? तो बच्चों आंसर सही होगा आपका बिल्कुल एकदम सही, ए उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा मिल्क प्रोडक्शन होता है। चवालीसवां बच्चों, दूध का सबसे ज्यादा परिवर्तनशील अवयव कौन सा है? ए वसा, B carbohydrate, C protein, D vitamin. तो बताइए बच्चों, सबसे ज्यादा परिवर्तनशील मैं आपको बहुत अच्छी प्रकार से पढ़ाया। अगर आपने हमारी सभी क्लास अटेंड की हैं MPPAT के लिए तो बच्चों आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आ रही होगी। आंसर सही है ए वसा। ठीक है, आपको समझ में सबसे ज्यादा परिवर्तनशील वसा, सबसे कम कार्बोहाइड्रेट। वेरी गुड। चलिए बढ़ते आगे। पैंतालीसवां प्रश्न है बच्चों, केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान स्थित है। केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान कहां पर स्थित है? ए टोंक राजस्थान में, बी मथुरा उत्तर प्रदेश में, सी हिसार हरियाणा में और डी है आपका दिल्ली। आंसर सही क्या होगा? बिल्कुल बच्चों, केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान आपका स्थित है, आंसर आपका सही होगा बी मथुरा। छियालीसवां, भैंस का उत्पत्ति स्थान है? A Bharat, B China, C America, D Nepal. तो छियालीसवें का आंसर कौन सा सही होगा बच्चों? वेरी गुड, बहुत अच्छे, आंसर सही है आपका ए भारत। सैंतालीसवां है, भारत में विश्व की कितने प्रतिशत भैंसें पाई जाती हैं, पाली जाती हैं? ए सैंतालीस प्रतिशत, बी चालीस प्रतिशत, सी सत्तावन प्रतिशत, डी इक्यानवे प्रतिशत। तो बताइए वर्ल्ड की भारत में कितने परसेंट भैंसें पाई जाती हैं? बिल्कुल आंसर सही है बच्चों आपका सी नंबर, सत्तावन प्रतिशत भैंसें इंडिया में पाई जाती हैं टोटल वर्ल्ड की। बहुत अच्छे। अड़तालीसवां प्रश्न है, मुर्गी के अंडे में पीलापन पाया जाता है। मुर्गी का अंडे के अंदर आपने देखा होगा वो पीलापन होता है अंदर, तो पीला क्यों होता है? नंबर एक कैरोटीन के कारण, बी है जेंथोफिल के कारण, सी है कोरेस्टीन के कारण और डी है कोई नहीं। तो बताइए आंसर आपको अड़तालीसवें का आंसर सही कौन सा होगा? जी हाँ छात्रों, बिल्कुल सही जा रहे हो, बी जेंथोफिल के कारण मुर्गी के अंडे में पीलापन पाया जाता है। चलिए अड़तालीस प्रश्न कंप्लीट हुए बच्चों। आपको उम्मीद करता हूं अभी तक 48 में से आपके कुछ बच्चों के तो 48 ही सही होंगे। बहुत अच्छी, जिन्होंने पूरी वीडियो देखी है उनको तो कहीं भी प्रॉब्लम नहीं आ रही। वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है बच्चों। चलिए उनचासवां प्रश्न है, गाय की श्वसन गति प्रति मिनट होती है 20 से 25 बार प्रति मिनट, 30 से 40 बार प्रति मिनट, 50 से 60 बार प्रति मिनट और 100 से 120 बार प्रति मिनट। तो बताइए गाय की श्वसन गति प्रति मिनट होती है। जी हाँ, बिल्कुल आंसर सही होगा आपका ए नंबर, 20 से 25 बार प्रति मिनट। मुर्गी का तापमान होता है कितना होता है बताइए? 102 डिग्री फ़ारेनहाइट, बी है 107 डिग्री फ़ारेनहाइट, सी है 101 डिग्री फ़ारेनहाइट और डी है 105 डिग्री फ़ारेनहाइट। तो बताइए आंसर कौन सा सही होगा? बिल्कुल सही जा रहे हो बच्चों, एकदम राइट आंसर मुर्गी का तापमान होता है, बी आंसर सही होगा 107 डिग्री फ़ारेनहाइट। जी हाँ बच्चों, 50 प्रश्न आपके कंप्लीट हुए। अगर 50 में से आपके 50 सही हैं तो बच्चों ऑल द बेस्ट, आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता है। इसलिए आप कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं मुझे कि आपके कितने नंबर हुए, बिल्कुल ईमानदारी से बताना है, कोई डरने वाली बात नहीं है। और आप बिल्कुल पूरे प्रश्नों को रट लें क्योंकि बिल्कुल बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। कम से कम 10 से 12 नंबर आपको तो यहीं से मिलने वाले हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं बच्चों। तो 50 प्रश्न कंप्लीट हो गए। अब आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।